SPP university best of two performance पर एग्जाम देने वाली है। अब ये बेस्ट ऑफ टू परफॉर्मेंस क्या है सब कुछ आपको बताऊंगा डिटेल में, तो वीडियो को एंड तक देखना। बट उससे पहले चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस सब्सक्राइब कर दिया, आप आ ही गए तो सब्सक्राइब कर कर जाइए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बट उससे पहले एक 25 सेकंड का स्पॉन्सर मैसेज देख लेते हैं। किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए प्रैक्टिस और उनके एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अनअकैडमी लेकर आया है ultimate PYQ test series for bank prelims, और वो भी बिल्कुल फ्री। तो इस जो टेस्ट सीरीज में होगा बैंक एग्जाम्स के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है उस पर बेस्ड जो है test series subject wise test series होगा और उनके एनालिसिस किए जाएंगे सेम डे, और वो भी बिल्कुल फ्री, जो कि हेल्प करेंगे आपके डेली प्रैक्टिस और प्रिपरेशन को ट्रैक करने में। और इसमें जो भी टेस्ट सीरीज में जो एग्जाम्स होंगे वो हर बैंक एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पर बेस्ड है। तो जो भी बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है इस अपॉर्चुनिटी को जल्दी से ग्रैब करिए, एग्जाम को क्रैक करिए अनअकैडमी के साथ। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। बेस्ट ऑफ टू के लिए वही स्टूडेंट्स एलिजिबल होंगे जिन्होंने री टेस्ट के लिए अप्लाई किया है। जी हाँ, कुछ स्टूडेंट्स के टेक्निकल ग्लिचेस के वगैरह पहले पेपर अच्छे नहीं गए थे, उनको कम टाइम मिला था या जो भी रीजन होगा, ठीक है, तो उन लोगों उन लोग ने वापस से रीटेस्ट के लिए अप्लाई किया था। तो इसमें बेस्ट ऑफ टू का सिस्टम क्या है मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं, ठीक है। बट याद रखना जो लोग रीटेस्ट के लिए एलिजिबल है, जिन्होंने रीटेस्ट के लिए अप्लाई किया है, जो ये वेडनेसडे सात नवंबर से रीटेस्ट देंगे उनके लिए है ये बेस्ट ऑफ टू। तो इसको समझा देता हूँ ये वर्क कैसे करेगा। तो गाइज इसमें क्या होगा, सपोज आ, मैंने सपोज मैंने मैंने पहले एग्जाम जो दिया उसमें मुझे अच्छे मार्क्स आए, रीटेस्ट में मुझे कम मार्क्स आ रहे हैं, राइट, ठीक है। तो मेरा जो है रीटेस्ट का एग्जामिनेशन का मार्क्स नहीं गिना जाएगा। मेरा जो इनिशियल मैंने टेस्ट दिया था वो टेक्निकल इशू की वजह से जो भी जो भी प्रॉब्लम हुआ, सपोज मुझे उसमें थर्टी मिला है और मैंने रीटेस्ट दिया और मेरा बेकार गया वो, और उसमें मुझे सपोज ट्वेंटी मिल रहा है, तो मेरा जो बेस्ट वाला अच्छा मार्क्स किसमें है, इनिशियल टेस्ट में मार्क्स आया, तो मेरा वो मार्क्स काउंट किया जाएगा, ठीक है। अगर सपोज मेरा इनिशियल टेस्ट में बेकार मार्क्स है और इसमें अच्छा मार्क्स है तो ये मार्क्स ही काउंट किया जाएगा। मतलब आपका दोनों में से भी जिसमें भी अच्छे मार्क्स आएंगे आपके वो मार्क्स काउंट किए जाएंगे। तो ये है बेस्ट ऑफ टू का जो मेथड है, ये अडॉप्ट करिए sppu. आपको साइड में स्क्रीनशॉट में मैंने दिखा दिया रहूंगा, वो महेश काकड़े जो ठीक है उन्होंने sppu के मेन है, उन्होंने ही ये चीज को कहा है, ठीक है। तो ये एक ऑफिशियल न्यूज है गाइस, तो उन सब के लिए खुशखबरी है जो रीटेस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो गाइज आपको साइड में मैं, मैं महेश काकड़े सर का जो है स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं। तो उन्होंने कहा है कि सपोज रीटेस्ट में बच्चों का एग्जाम बेकार है और अच्छे मार्क्स नहीं आए, बट उनको इनिशियल टेस्ट मतलब जो स्टार्टिंग में उन्होंने टेस्ट दिया था उसमें अच्छे मार्क्स आए हैं, तो उनके वो इनिशियल टेस्ट के मार्क्स जो है जो है माने जाएंगे। तो स्टूडेंट को वरी करने की जरूरत नहीं है, ऐसा उन्होंने स्टेटमेंट कहा है क्लियरली। तो गाइज ये था अपडेट sppu का। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए गाइज, लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए फ्रेंड्स के साथ, ग्रुप में शेयर करिए, हो सके किसी की आप हेल्प कर दो। अगर आप एग्जाम नहीं दे रहे हो बट कोई और दे रहा है तो ग्रुप में जरूर शेयर करिए ताकि उनको ये हेल्प मिल जाए गाइज। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you very much for watching the video.